मद्ध्य प्रदेश में चौते चरण में आज सीटों पर वोटिंग हो नी है ये सीटे मालवा और निमार की हैं तो राज्य में सियासी तौर पर दूरा फोकस इन दिनों मालवा और निमार पड़ है डॉक्टर मोहन यादव भी इस अंचर में तुफानी प्रचार कर रहे हैं आज सीएम खंडवा खरगोन देवास में प्रचार से लेकर रोचो करने वाले हैं सीएम खंडवा लोकसभा शेत्र के भीक नगाओ विधान सभा के हेला पड़ाओ में जन सभा करेंगे सीएम खरगोन लोकसभा शेत्र के नवाली में जन सभा करेंगे सीएम शाम में देवास में जन सभा और रोचो भी करने वाले हैं ये पूरा कारिकरम आज सीएम डॉक्टर मोहन यादव का तीन लोकसभा सीचो को साधने का खंडवा, खरगोन, देवास भारती और जनता पार्टी के प्रत्याशियों के अगर में बात कर लूँ तो खंडवा से ग्यानिश्वर पार्टिल मैदान में है खरगोन से गजेंद्र सिंग पतेल और देवास से महिंद्र सोलंग की इन लोगों को वापिस से इन प्रत्याशियों को वापिस भात्य जंता पाटी ने चुनावी मैदान में उतारा है और अब इस खबर पर अदिक ज्यानकारी के साथ जुड़ गए है मेरे सहोगी विवेक पांडे कल भी मालवा निमार के कई सीटों पर बीजेपी के पक्ष्मी माहौल बनाते देखे थे सीटें आज फिर एक बार मिशन चौथी चरण की सीटे बिल्कुल लंजली कुछी दिनों का समय बचा हुआ है चौथी चरण की चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में मालवा निवाड और आदिवासी एंचलों की सीटे हैं तो ऐसे में मुख्य मंतरी की जिब मेदानिया और भी बढ़ गई है कल चार लोग समय सीटों पर मुख्य मंतरी के दोरे हुए थे और आज खंडवा, खरगौन और देवास में उनकी सभा है खंडवा की बात कर ली जाए तो ग्यारा बजे के आसपास भीकन गाओं इलाका है वहाँ पर मुख्य मंतरी की सभा होगी इसके बाद मुख्य मंतरी खरगों चले आएंगे वहाँ पान सेमल और बढ़वानी वहाँ पर दो जन सभाओं को संभूद करनेगे इसके बाद मुख्य मंतरी का आज लंबा रोडशो है जो देवास से बागली के बीच में होना है कई किलो मीटर का ये रोडशो होगा और मुख्य मंतरी इन तमाम जन सभाओं के दोराद आज इस तरीके से एक देश में बयान है सैम के तरोड़ा को लेकर कल भी मुख्य मंतरी का बयान आया था कि देश को बाटने वाला ये बयान है ठीक उसी तरीके के और भी बयान कॉंग्रेस में हमला फर नजार आएंगे मुख्य मंतरी देखें वो यह वो सीटे है जहाँ बीजेपी लंबे समय से अपना कब्जा बनाए रखी हुई है और 2024 पे जब कॉंग्रेस ये भरोसे में बैठी है कि जनता स्थानी मुद्दो को लेकर नराज होगी और कॉंग्रेस के पक्षिमें बूट करेगी तो ऐसे में मुख्यमंत्री लगातार जब दोरे कर रहे हैं तो वो ये संदेश दे रहे हैं कि सरकार लगातार इन तमाम विलाकों में बेहतर काम कर रही है और यही कारण है कि मुख्यमंत्री के बजाए और भी कई बड़े कॉंग्रेस के बड़े नेता यहां पे पहले भी कर चुके राहुल गांधी ख खंडगा, खरगोन और देवास और उसमें भी आदिवासी वोट बैंक को आज उस साथ दे दिखेंगे सीम डॉक्टर मोहन यादा बहुत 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 शुक्या विवे तमाम जानकारी के लिए बढ़ते अगली खबर के और देखिए तीसरे दोर की मतदान के बाद चुना खत्म हो गए हैं मध्यप्रदेश के दोनों दलों के नेताओं का काम खत्म नहीं हुआ है, 36 गड़ के नेताओं को पडोसी प्रदेश में चुना प्रचार के काम में लगा दिया गया है, अब चुनावती बड़ी है इन नेताओं की, जिनको ओरेसा में नवीन पठनाय की पा उलीशा में भी अपना चुनावी जोहर दिखाते नजर आएंगे, उलीशा इसलिए भी खास है क्योंकि यहां लोग सभा चुनाव के साथ ही विधान सभा चुनाव भी चल रहे हैं, और 20 सालों से उलीशा में नवीन पतनाय की सरकार है, ऐसे में बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही पार्टियों की कोशिश जादा से जादा सीते हासिल करने की है, 36 गल के पूर्व सियम भूपेश बगेल ने उलीशा में मोचा संभाला हुआ है, तो मुक्यवन्ति विश्णुदेव साय ने भी कोट पाड उमेर कोटे में चुनावी सभाएं की, इसके अलावा डि उलीशा में चुनाव प्रचार के लिए भेजा जा रहा है, उलीशा के कई इलाके 36 गल से लगे हैं, पूरवर्ती इलाके में 36 गल का प्रभाव है, दोनों ही राज्यों में सायंस्कृतिक समानता भी है, दोनों ही राज्यों के लोगों की आवज आही जादा है 36 गड़ में चुनाव संपन हो चुके हैं, इसके बाद उनिशा में चुनाव होने हैं, तो जब 36 गड़ प्रदेश जो है उनिशा के पूरे आधे छेतर से लगा हुआ प्रदेश है और 36 गड़ के अलग प्रभाव भी है, उनिशा के जो पूरवर्ती इलाके हैं वहां, तो इस को देखते हुए 36 गड़ के तमाम निता माने निमुख्य मंत्री जी से लेकर मंत्रियों तक का और मानी प्रदेश सद्धक जी से वरिश निताओं का भी वहाँ पर प्रवास है ताकि वहाँ पर भारती जनता पार्टी के जो भी प्रत्यासी खड़े है उनका सहीयोग कर सके वहीं कॉंग्रेस के संगठन महामंत्री मल्कीज सिंग गौदू का कहना है कि जिन जिन जगों पर प्रदेश के नेताओं की मांग हो रही है वहाँ पार्टी के नेता प्रशा करने जा रही है 36 गड़के नेता उरीशा के दौरे पर चल पड़े हैं लेकिन उरीशा के चुनाव में कितना असरदार होंगे और अपनी अपनी पार्टी के लिए कितना माहौल बना पाएंगे ये देखने वाली बात हुए वियो रिपोर्ट विस्तार दियूस तो देखे 36 गड़ के नेता लगातार उरीशा में प्रचार करने जा रहे हैं CM विश्नुदेव साहे आज भी उरीशा में धुवादार प्रचार करेंगे CM आज उरीशा के कोरापुट में तीन सभाओं को संभूधित करेंगे तो डिप्टी सीम अरुनसाव प्रचार के लिए उरीशा में रहने वाले हैं हाज से अगले तीन दिनों तक अरुनसाव उरीशा में प्रचार करते नजर आएंगे जहां वो अलग-अलग सीटों पर जाएंगे इससे पहले 36 गड़ BJP के अध्यक्ष किरन सिंग देव भी ओडिशा के दौरे पर है वो चार दिविसी दौरे पर है तो देखे क्या CM, क्या डिप्टी CM और क्या प्रदेश अध्यक्ष तमाम 36 गड़ के आला नेता भार्तिय चंता पाटी के वो लगातार अब ओडिशा में चुनाव प्रचार प्रसार करते दिख रहे हैं और अब इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए मैं रुक करूँगी मेरे सहयोगी खोमन साहु का खोमन हम देख रहे हैं 36 गड़ के आला नेता लोगसबा चुनाव संपन होने के बाद उस राज़ में अब अपने पड़ोसी राज़ में फोकस करते हुए नज़र आ रहे हैं देखे निसी तोर पर अंजली जिस तरीके से 36 गड़ के नेताओं की ड्यूटी उडिशा में लगाई गए चाहे मुख्यमंत्री विश्णुदेव साह की बात की जाए उप मुख्यमंत्री एरून साह की बात की जाए या कीरण सीदो जो बज़ेपी के प्रदेश सद्यक्ष मोहन मरकाम उसकी बात करूं तमाम नेताओं को ऐसे ऐसे सीट पर भेजा जा रहा है जहां जहां उसके समाज का उनका प्रभाव क्यूंकि उडिशा 36 गड़ से सटा हुआ राज्या ऐसे में जो उडिशा की संस्कृती है उनकी सहस्ता है उनको बहुत अच्छे से 36 गड़ के नेता समस्ते हैं मुख्यमंत्री विश्णु देवसाई की बात कर लू तो अंजली जहां जहां आदिवासी वोटर है उन उन लोकसभा उन विधान सभाव पर सीएम विश्णु देवसाई की सभा कराई जा रही है आज भी तिन सभाव को मुख्यमंत्री संबोधित करते हु पूर्टर जाद है उन समाज और वही जगह पर जो है अरुन साओ का जो है जन सभा करा जा रहा जली तो समझा जा सकता है कि तबाब जो एक लेकिन लेकिन ओडिशा का जो राजे है वहां बीजेडी का डंका बचता है तो ऐसे में अब क्या ग्राउंड की जानकारी निकल कर सा समाजिक रूप से वहां पहुंसता है अंजली तो निश्चित तर पर प्रभाव देखने को मिलता है और चुकि सिएम विश्नु देवसाय की बात की जाए आदिवासी समाज के एक बड़े नेता के रूप में 36 गड़ के सांसाथ पूरे देश में उबरे हैं क्योंकि 36 जो काम किया सरकार ने उसको बताने का प्रयास कहीं न कहीं सिएम विश्नु देवसाय करते हुए नजार आएंगा और कहीं न कहीं लोग भी प्रभावित होते हैं कि कितना बड़ा काम 36 गड़ में हुआ है ठीक उसी तरीके से काम भारती जनता पार्टी भी उडिसाय में करी तो एक बड़ा प्रभाव कहीं न कहीं अंजली देखने को मिलता है और यही कारणे को मिल सकता है और इशा के विधान सवा चुनाव में कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है बहुत बहुत शुक्रे अखोमन तमाम जानकारी के लिए पहले विरासट टेक्स और अब रंग भेर सेम पितरोदा के एक बयान से आज एक बार फिर सियासत में बवाल मच गया है सेम पितरोदा ने कहा है कि पूरवत्र के लोग चीनी जैसे दिखते हैं पश्चिमी लोग अरब जैसे दिखते हैं उत्तर के लोग अंग्रेज जैसे दिखते हैं डक्षिन भारत के लोग अफ्रीकी जैसे दिखते हैं सेम पित्रोदा के इस नसलवादी बयान पर जमकर हंगामा शुरू हो गया है सबसे पहले आप वो बयान सुन लीजे जिस पर पूरिद देश में हंगामा हो रहा है We could hold country together as diverse as India Where people on east look like Chinese, people on west look like Arab, people on north look like, you know, maybe white and people in south look like Africa Doesn't matter, we are all brothers and sisters इतना ही नहीं, सेम पित्रोदा ने ब्रदान मंत्री पर भी बयानवाजी की और कहा की PM Modi हमेशा मंदर जाते हैं, वो एक राश्टिय नेता के रूप में बात नहीं कर रही है So that idea of India, which is rooted in democracy, freedom, liberty, fraternity is being challenged by Ram Temple and Ram Naomi and Prime Minister going to Temple all the time and, you know, talking, you know, not as a national leader, but talking as a leader of the BJP ये वही सेम पित्रोदा हैं, जो 2019 चुनाव के पहले बाला कोट एर श्ट्राइक पर भी बयान देकर कॉंग्रेस के लिए मुसीवत पैदा कर चुके हैं पुलवामा अज्टेक के बाद जब भरत ने पाकिस्तान के खर में भुसकर मारा तो अंकल सेम ने ही कहा था, दुनिया के साथ दील करने का सही तरीका नहीं है अंकल सेम के विवारित बोल, मार्च 2019, बाला कोट एर श्ट्राइक पर सवाल उठाए माई 2019, सिख विरोधी दंगों पर बोले, हुआ तो हुआ जून 2003, मंदिर विरुषगारी का समाधान नहीं करेंगे जनवरी 2024, अंबेटकर की तुलना में नहरू ने सम्विधान में जारा योगदान दिया अप्रेल 2024, देश में विरासत टेक्स पर बात होनी चाहिए इस तरह की टिपड़ियों से सुर्खियां बटोडने वाले अंकल सैम का बयान सुनने के बाद प्रधान मंत्री नरेदर मोदी भड़क उठे और करारा चवाब दिया सरजादे, आपको चवाब देना पड़ेगा सेम के बयान से एक बार फिर कॉंग्रेस पाटी में चिंता का माहौल पैदा हो गया है और बीजेपी को बैटे बिठाए, कॉंग्रेस को घिरने का एक नया मुद्दा मिल गया है अंकल सैम पर बीजेपी के नेता जम कर पलटवार कर रही है कितना बांटों के जाती के नाम पर क्षेतर के नाम पर देश को लेकिन कॉंग्रेस का घिनोना चेहरा पशुधन, इस्त्रिधन चीनने वाला आपकी संपती चीनने वाला और अब आपको जाती के नाम पर नीचा दिखाने वाला सामने आया है यह इंडी गठवंधर मना करके भारत को तबाह करना क्योंकि उनको भारत से कितना प्रेम है मैं नहीं जानता लेकिन जिसको प्रेम रहेगा वो ऐसे लोगों के सैम पित्रोडा के स्टेटमेंट को नकारने का काम करेगा सैम पित्रोडा साब ने भारत, भारती संस्कृती, भारत की पहचान और भारती लोगों की पहचान के बारे में बेहद आपति जनक बयान दिया है सिर्फ पीजेपी ही नहीं सैम पित्रोडा के इस बयान से कॉंग्रिस भी बैक फूट पर आ गई है इंडिया गठवंदन ने भी सैम पित्रोडा के बयान से खुद को अलग कर लिया है भारती राष्टे कॉंग्रेस इन उपमाओं से अपनी आपको पूर्ण रूप से अलग करती है और इसका खंडन करती है मौसम चुनावी है और सेम अंकल ने नसल पर बयान देकर कॉंग्रिस का पूरा मामला टिरेल कर दिया है अब देखना है कि चुनाव में इसका कितना असर होता है बीरो रिपोर्ट विस्तार दियूज तो देखे इस एक बयान से सियासी हल्चल तेज हो गई प्रतिक्रियां या रही है सैम पित्रोदा के बयान पर सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने भी तीखी प्रतिक्रिया दिया है उन्होंने कहा कि ऐसे बयान कॉंग्रेस की कथनी और करनी में फर्क दिखाता है साथी उन्होंने कहा ऐसे बयान शर्मनाक है इसी बीच इंदोर से एक बड़ी खबर मिल रही है इंदोर में बीजेपी के वरष्ट नेता गोविंद मालू का नधन बीजेपी के पूर प्रदेश मीडिया प्रभारी थे और अब इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए है मेरे सहयोगी पुनीत विजवर गी है फोन कॉल पर पुनीत ये क्या कुछ जानकारी निकल कर सामने आ रही है जी देखें बिल्कुल बड़ी दुखत जानकारी निकल कर सामने आई है गटना है और बीजेपी नेता इससे बड़ा आघात बता रहे है क्योंकि चुनाओ का समय है और मीडिया का पूरा प्रभा उनके अनके पास सामने इसके अलावा देखें अभी धार का जो चुनाओ था धार का चुनाओ में धी उनको बड़ी जिम्मेदारी पार्टी ती ती थी वह वापस इंदो राय से और चुनाओं के अगले हिस्ट गटना गटित होगी है जी अगली जी बेहत दुखा दी ए खबर की बीजेपे के वरश्ट नेता गोविन मालू का निधन हो गया बहुत बहुत शुक्रिया पुनीत तमाम जानकारी के लिए